IPL के 13वें सीजन का 12वां मुकाबला आज यानी कि Knight Riders versus Rajasthan Royals के बीच दुबई में खेला जाएगा। राजस्थान ने अपने पहले मैच में लीग का सबसे बड़ा टारगेट चेस किया था। वहीं केकेआर ने पिछले मैच में सनराइजर्स हैदराबाद को करारी शिकस्त दी थी। पिछले 5 साल की बात करें तो राजस्थान की टीम केकेआर के खिलाफ सिर्फ एक मैच ही जीत पाई है। इस दौरान दोनों के बीच 5 मैच खेले गए थे। वहीं इस सीजन में राजस्थान का प्रदर्शन बेहतरीन रहा है। उसने अपने दोनों मैच शारजाह में खेले हैं। दोनों बार 200 से ज़्यादा रन स्कोर बनाकर मैच जीते भी हैं। केकेआर ने सीजन में अब तक 2 मैच खेले हैं, जिसमें एक में उसे जीत मिली है, जबकि एक मैच वो लीग में हार चुके हैं। दुबई में खेले गए पिछले मैच में कोई भी नतीजा नहीं आ पाया था। ऐसे में सुपर ओवर से मैच का निर्णय हुआ था, जिसमें रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने मुंबई इंडियंस को हराया था। आईपीएल इतिहास में पहली बार 200 प्लस रन बनाने के बावजूद कोई मैच टाई हुआ था। इस मैच में बेंगलुरु ने टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करते हुए 3 विकेट पर 201 रन बनाए थे, जिसके जवाब में मुंबई भी 5 विकेट पर 201 रन बना पाई थी। दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में होने वाले मुकाबले में तेज गेंदबाजी की भूमिका अहम होगी। इस सीजन में अब तक यहां 5 मैच खेले गए हैं। पांचों मैचों में यहां कोई भी टीम चेज नहीं कर पाई है, यानी टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी लेने में ही फायदा रहेगा। कोलकाता को ऑफ स्पिनर और ओपनर बल्लेबाज सुनील नारायण के अलावा आंद्रे रसेल और युवा बल्लेबाज शुभमन गिल के सबसे ज़्यादा उम्मीदें हैं। 2019 सीजन में रसेल ने आक्रामक बल्लेबाजी करते हुए 52 छक्के लगाए थे। आईपीएल में रसेल का सबसे ज़्यादा 1.86.4 का स्ट्राइक रेट रहा है। राजस्थान के कप्तान स्मिथ 12.5 करोड़ रुपए में और संजू सैमसन 8 करोड़ रुपए में अपनी अपनी टीमों के सबसे महंगे खिलाड़ी हैं। ऐसे में आज राजस्थान और कोलकाता के बीच मुकाबला हेड टू हेड होने वाला है। आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें आईपीएल 2020।